हमारे साथ में दिल्ली BJP के अध्यक्ष ADESH GUPTA जी हैं। ADESH जी, बताइए कि jahangirpuri में जो पिछले दो तीन दिन से बवाल चल रहा है और आज बुलडोजर भी शुरू सुबह से चले, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हालांकि उस पर रोक लगा दी गई है, क्या ये आगे जारी रहेगी?
देखिए, ये जब कोई मामला न्यायालय में आ जाता है तो न्यायालय के अधीन होता है, न्यायालय निर्णय करता है। लेकिन सवाल आज ये उठता है कि न्यायालय में कौन लोग गए। न्यायालय में उस याचिका को दाखिल करने वाले Kapil Sibal हैं, जिनकी आका सोनिया जी अभी कुछ दिन पहले ये चिंता व्यक्त करती हैं कि दिल्ली और देश के अंदर क्या हो रहा है। और वो चिंता ऐसे वक्त होती है जब सुनियोजित तरीके से पूरे देश के अंदर धर्म और जाति के आधार पर दंगे कराए जा रहे हैं। और ये, ये उस समय होता है, उनके द्वारा होता है या वो लोग इसके सरपरस्त हैं जो पिछले साठ सत्तर सालों से शासन कर रहे थे और वो जाति और धार्मिक विभाजन के आधार पर राजनीति कर रहे थे। और आज अगर देश आगे बढ़ रहा है, चाहे एक सौ पैंतीस करोड़ के देश में कोरोना का संकट से हम लोगों ने आगे बढ़े हैं, या जो भी संकट आए, विकास की दर बढ़ी हो या गरीबी घटी हो, आज गरीबी कांग्रेस के शासन से कम हुई है, तो उनको अब ये फ्रस्ट्रेशन हो रहा है कि आखिर हम कैसे सत्ता से दूर हो गए। जिनको, जिन्होंने, जिनको जनता ने सत्ता से दूर कर दिया, वो लोग जाकर याचिका कर रहे हैं कि अतिक्रमण, दंगाइयों के द्वारा किया गया अतिक्रमण और दंगाइयों पर आप कार्रवाई ना करें, इसका समर्थन करके उन्होंने याचिका दायर की है। याचिका दायर करने वाले वही लोग हैं, वो चाहे कांग्रेस के हों, आम आदमी पार्टी के हों, ये सब लोग मिले हुए हैं।
Jahangirpuri में जो कार्रवाई शुरू हुई, बुलडोजर चला, लेकिन देश की राजधानी दिल्ली में बहुत जगहों पर अतिक्रमण है, अवैध कब्जे हैं, क्या वहां पर भी आने वाले दिनों में देख सकते हैं कि एमसीडी का बुलडोजर चलने वाला है?
देखिए, हमेशा एमसीडी बहुत तरीके से अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई करती। मैं आपको खुद का अपना उदाहरण बता रहा हूं। मैंने अपने वार्ड में दो सौ से ज़्यादा बांग्लादेशी कबाड़ियों को हटाकर वहां स्कूल बनाया। और भी हमारे पार्षद हैं, हमारे निगम के अधिकारी हैं, जहां-जहां अतिक्रमण होता है कार्रवाई करते रहते हैं। और उस कार्रवाई, ये रूटीन कार्रवाई है, रूटीन कार्रवाई में कुछ विशेष कार्रवाइयाँ होती हैं क्योंकि पुलिस प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी होता है। कई बार पुलिस भी पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध नहीं होती क्योंकि दिल्ली देश की राजधानी, वहाँ पर भी बहुत सारे कार्यक्रम होते हैं। तो आज Delhi Police को और नगर निगम को, दोनों को मैं बधाई देना चाहता हूँ। उन्होंने बहुत शानदार कार्रवाई कर रहे हैं वो, और आगे भी ये जारी रहेगी। जैसा जैसा जो भी कार्रवाई होगी, चाहे वो अवैध निर्माण हो या इलीगल कंस्ट्रक्शन हो या इंक्रोचमेंट हो।
किन खास जगहों को फोकस किया जाएगा? क्योंकि आप लोगों ने बांग्लादेशी और रोहिंग्या के खिलाफ पुलिस में भी गए थे, आप कमिश्नर से मिले थे, क्या उन जगहों को, स्पेसिफिक जगहों को फोकस किया जाएगा आने वाले दिनों में?
देखिए, ये बात आपको जान लेनी चाहिए कि आज दिल्ली के अंदर पाँच लाख से ज़्यादा बांग्लादेशी रोहिंग्या हैं और पाँच साल से एक याचिका हाई कोर्ट में पेंडिंग है, दिल्ली सरकार कोई जवाब नहीं दे रही। जवाब नहीं देने का सीधा अर्थ है कि आम आदमी पार्टी शेल्टर दे रही है, उनको फ्री में पानी, बिजली, राशन दे रहे हैं आम आदमी पार्टी की सरकार, और फिर उन्हीं के विधायक और पार्षद उन लोगों से अवैध कब्जे, अवैध धंधे, इंक्रोचमेंट कराते हैं और उस, उन धंधों में उनका भी हिस्सा रहता है। तो वो सारे काम ये लोग करते हैं, इसलिए ये पूरा, पूरा नेक्सस टूटे ना, इसीलिए इस तरह के लोग कोर्ट में जाकर इस तरह की बात करते हैं। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि माननीय उच्चतम न्यायालय बहुत न्यायपूर्ण फैसला करेगा और जो दंगाई हैं उनके खिलाफ कार्रवाई में किसी भी तरह की अड़चन नहीं आएगी।
शुक्रिया, शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। कैमरामैन बिमल के साथ रवि सिंह, दिल्ली, News18 India.